राइब्रेली जन्पद में भूमाफ्याओं से परेशान ग्रामील जिला अधिकारी कार्याले की ओर दर्जनों की संख्या में ग्रामीलों ने किया प्रदर्शन भूमाफ्याओं पे ग्रामीलों ने भूमधरी जमीन पर कबजा करने वाद दुकान जलाने का लगाया आरो सिकायत के बाद भी नहीं हुई कारवाई नाराज ग्रामीडों ने जिला रिकारी कार्याले के बाहर किया प्रदर्शन पूरा मामला राइबरेली जनपत के लाल गंस्थाना छेट के नर्पद गंज का है नर्पद गंज चौकी से चंद कदमों की है पूरी वारदाद हमारी जमीन जो है हमारे गाउं से दो किलो मीटर की दूरी पे नर्पद गंज बजार में है जो थाना कुतवाली लाल गंज तैसील डल्मों में लगती है उस जमीन की हदबरारी पत्थर नसब सब कुछ हो गया और उसमें जो है दबंग लोग जबरजस्ती लास गाड़ देते हैं कौन दबंग लोग लास गाड़ वही के ग्रामेड लोग अनसूचित जाद के बेक्ती हैं जो जबरजस्ती लास गाड़ देते हैं अब तक चार डेटबाटी गाड़ी गई है हमने उपजिला धिकारी महोदे डल्माउ से मिल करके पांच अगस्त को जो है अप्लीकेशन दिया उन्होंने एक लेटर निर्देशित किया सियो साहब लाल गंज को थाना प्रभारी कुतवाली लाल गंज को पुलिस चवकी नर्पद गंज को कि अब भविस में इनकी जमीन में कभी जो है डेट बाडी मृत लास न दफना जाये ने पावे उसके बाद भी तीस तारीक को फिर दवंगों ने मेरी जमीन में लास जो है दफना दिया और मेरी गुम्टी भी जो है नौतारीक को मेरी चपल जूते की गुम्टी में दुकान थी जिसको दबंगों ने दिन में एलानिया धमकी दिया था और रात को फुकवा दिया उसके संबन्द मैंने उसी दिन जो है थाना प्रभारी लाल गंज को एक प्राशना पत्र दिया ले कर दिए को लेकर मिलने आई इससे पूर भी मैं डीम साहब से मिल चुका हूँ और प्राश्चना पत्र दे चुका हूँ समस्य का निदान नहीं समस्य का निदान इतना हुआ है कि जो वहां हमारी ही जमीन पर सूर काड़ के लोग वेचते थे उसको केवल रुकवाद दिया गया है बाकी हमारी जियों की त्यों समस्या बनी हुई है उपजिला धिकारी महोदे से मैंने फिर जाके मिला तो उन्होंने करा मैंने जो है आदेश कर दिया है यह काम जो है पुलिस विभाग का है आपकी समस्था बाकी ग्रामीर जो है आपके साथ यह कौन लोग है यह सब हमारे सायोगी हैं वहीं के लोग है